हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका drishti PCS में। मैं हूं केवल आपके सामने। TARGET UPPSC 2023 यानी कि साल भर का जितना भी करंट अफेयर है इस सीरीज के अंतर्गत हम उसका रिवीजन कर लेंगे। पहले एपिसोड में उत्तर प्रदेश राज्य विशेष का जो करंट अफेयर था उसे हमने कवर किया और दूसरे एपिसोड में उत्तर प्रदेश राज्य का करंट अफेयर भाग दो कवर कर लेंगे और इस दो एपिसोड में पूरा उत्तर प्रदेश का साल भर का करंट अफेयर आपका तैयार हो जाएगा। उसके बाद फिर अगला वीडियो आएगा राष्ट्रीय खबर का, फिर उसके बाद आएगा अंतरराष्ट्रीय खबर का, फिर पर्यावरण, फिर साइंस टेक, फिर अवार्ड्स इंडेक्स और रिपोर्ट्स जो भी हैं वो भी आएंगी। एक एक करके हम सब कुछ कवर करने वाले हैं और ये करंट अफेयर रिवीजन सीरीज है तो साल भर का जितना कुछ आपने अभी तक पढ़ा था उसको रिवीजन करने का काम अंत समय का होता है और वही काम जो है हम आपके सामने कर रहे हैं। आपकी तैयारी को और बेहतर करने का काम हम कर रहे हैं और उम्मीद है कि यह आपके लिए काफी लाभदायी होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल है, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां हाल ही में नमो वन का लोकार्पण उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने किया, कानपुर में किया। ठीक है, तो कानपुर में किया, किस पद्धति से किया? मियावाकी। मियावाकी पद्धति से कानपुर में किया। और मियावाकी पद्धति में होता क्या है कि अमूमन किसी पेड़ को बड़े होने में जितना समय लगता है उससे दस गुना मियावाकी पद्धति में दस गुना तेजी से पेड़ बढ़ता है और जो वन है वह तीस गुना तेजी से अपना आवरण बढ़ाता है। और यहां पे यह बात पूछी जाएगी कि ये मियावाकी पद्धति कहां से आई है, तो याद रखिएगा जापान से आई है। जापान की तकनीक है मियावाकी पद्धति। उसी के माध्यम से शहरी क्षेत्रों में वनावरण बढ़ाने का कम समय में प्रयास किया जा रहा है। जंगल तैयार करने में जहां सामान्यतः परंपरागत तरीके से शुरुआत की जाए तो 200 से 300 साल लगते हैं, लेकिन मियावाकी पद्धति से 20 से 30 सालों में ही जंगल का निर्माण हो सकता है। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश का वह शहर जो हाल ही में काशी तमिल संगमम के आयोजन को लेकर चर्चा में रहा, कौन सा शहर था उत्तर प्रदेश का? वाराणसी में। उत्तर भारत और दक्षिण भारत को जोड़ने के रूप में एक अहम भूमिका निभाता है क्या? काशी तमिल संगमम। यह किसके अंतर्गत शुरू किया गया? आजादी का अमृत महोत्सव। इसी के तहत प्रयास किया गया कि जो उत्तर और दक्षिण भारत है, वहां के जो ज्ञान है उत्तर भारत का और दक्षिण भारत का, वहां की जो संस्कृति है, उनमें आपस में और बेहतर मेल मिलाप हो सके, उस उद्देश्य के साथ यह संगमम शुरू किया गया और वाराणसी में किया गया। पहला है, और पहला कहां पे हुआ? वाराणसी में। और आजादी के अमृत महोत्सव के तहत यह मनाया गया, शुरू किया गया। और आजादी का अमृत महोत्सव भी आप जान लीजिए कब शुरू किया गया था, बारह मार्च दो हज़ार इक्कीस को शुरू किया गया था।
12 मार्च 2021 को शुरू करने के पीछे का तर्क यह था कि जब भारत के आजाद होने के 75 वर्ष पूरे होने वाले थे तो उसके 75 सप्ताह पहले यानी कि 2022 में भारत 15 अगस्त को भारत की आजादी के 75 वर्ष पूरे हो जाते हैं, तो उसके 75 सप्ताह पहले 12 मार्च 2021 को आजादी का अमृत महोत्सव मनाना शुरू किया गया और तय किया गया कि 15 अगस्त 2023 तक यह आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जाएगा। आजादी के अमृत महोत्सव के तहत होगा यह कि जो देश के विभिन्न राज्य हैं, राष्ट्र के स्तर पर, राज्य के स्तर पर अलग-अलग जगह पे बहुत सारे प्रोग्राम होंगे जो हमारी आजादी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई वीरों ने, वीरांगनाओं ने, उनके बारे में जानकारी भी इसी के माध्यम से प्रसारित की जाएगी। एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत ही हम यह उत्तर दक्षिण को मिलाने का प्रयास कर रहे हैं काशी तमिल संगमम के माध्यम से। अब आगे देखते हैं, हाल ही में जारी नवीनतम आंकड़ों के अनुसार देश में गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का स्थान देखिए पहला है। दूसरा स्थान किसका है? तो याद रखिएगा दूसरा महाराष्ट्र का है। तीसरा आपको पता है तो बता सकते हैं, लेकिन कम से कम दूसरा तो आपको पता होना ही चाहिए। उसके बाद देखिए एक अन्य बात कि वह उत्तर भारतीय राज्य जहां उत्तर क्षेत्र का पहला डाटा सेंटर पार्क स्थापित किया जा रहा है, डाटा सेंटर पार्क स्थापित किया जा रहा है उत्तर प्रदेश में, और उत्तर भारतीय राज्य है जहां पर पहला उत्तर क्षेत्र का डाटा सेंटर स्थापित किया जा रहा है। डाटा सेंटर देखिए क्या होता है, जहां पर डेटा का भंडारण होता है, प्रोसेसिंग होती है, वितरण होता है। ये डेटा का भंडारण और प्रोसेसिंग और वितरण क्यों हो रहा है, इस बात को समझिए कि हम डिजिटल वर्ल्ड में हैं, यहाँ पे बहुत सारा डेटा क्रिएट हो रहा है। व्यक्ति अपने स्तर पर, निजी स्तर पर डेटा क्रिएट कर रहा है, इतने सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उसके, वहां पे वो डेटा क्रिएट कर रहा है, ईमेल में, अलग-अलग जगह पे। इसके अलावा जो बड़ी-बड़ी संस्थाएं हैं, देश के भी बहुत सारे जो निकाय हैं, ये सारे के सारे बहुत सारा डेटा क्रिएट कर रहे हैं डिजिटल वर्ल्ड में। वो सारा का डेटा जो है कहीं ना कहीं स्टोर होगा, उसका भंडारण होगा, उसकी प्रोसेसिंग होगी और आगे उसको कहीं प्रोवाइड करना है तो वो करे। तो इस प्रकार से डेटा का भंडारण स्थाप एक जगह पर हो सके उसके लिए बहुत सारी जगह चाहिए। एक ही जगह पे पूरे भारत का डेटा तो भंडार नहीं हो सकता है, बहुत स्पेस चाहिए उसके लिए भी। तो ये डेटा सेंटर बहुत जगह पर पहले से भी बना हुआ है, भारत में अन्य शहरों में भी है, लेकिन उत्तर प्रदेश में भी अब बनने वाला है। इसका नाम क्या है? इस डेटा सेंटर का नाम है hyper scale data centre Yotta D one. Mumbai, Chennai, Hyderabad, कुछ और अन्य जगहों पर भी डेटा सेंटर मौजूद है। इसकी स्थापना ग्रेटर नोएडा में की जा रही है, ठीक है, ग्रेटर नोएडा में इस, इसको बनाया जा रहा है। और बात यह आती है जो डेटा सेंटर है इसे बनाने के पीछे की वजह क्या है। एक शब्द आता है, उस शब्द का नाम समझिए डेटा स्थानीकरण। डेटा स्थानीकरण एक नाम है जो काफी चर्चा में है। देखिए, जितना भी भारत में डेटा क्रिएट हो रहा है, उसका भंडारण भारत में नहीं हो पा रहा है। सिर्फ दो प्रतिशत डेटा का ही भंडारण, ये जो भंडारण है सिर्फ दो प्रतिशत भारत में हो रहा है और अंठानवे प्रतिशत भारत के बाहर। अब आप सोचिए, भारत के अंदर अगर डेटा नहीं होगा, भारत के बाहर है, तो हमें कैसे पता चलेगा वो कितना सुरक्षित है, कितना सुरक्षित हाथों में, वह किसी गलत हाथ में नहीं पड़ेगा। जरूरी है कि हम अपने ही देश के अंदर अपना डेटा, जो हमारा सौ प्रतिशत डेटा है, जो अभी हम दो प्रतिशत ही हम भंडार कर पा रहे हैं, वो पूरा का पूरा कर लें, तो इससे क्या होगा, बहुत सारे साइबर अपराध होने से हम बच सकेंगे, हम अपने आप को सुरक्षित महसूस कर सकेंगे। और वो तब होगा जब बहुत सारे इसी प्रकार के डेटा सेंटर बनेंगे और इसी क्रम में अपने ही देश के अंदर अपने देश का डेटा जो हम रख सकें, भंडारण कर सकें, इसे हम कहते हैं डेटा स्थानीयकरण, पूछा जा सकता है। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश का वह जिला जहां हाल ही में अमरगढ़ महोत्सव का आयोजन किया गया। अमरगढ़ महोत्सव का मतलब क्या है कि सिद्धार्थ नगर में यह महोत्सव मनाया जाएगा, जहां पे जो गुमनाम शहीद हैं उनके लिए यहां पर एक सम्मान यात्रा होती है, शहीद सम्मान यात्रा। ये शहीद ज्यादातर कब के हैं? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान के जो शहीद हैं, जिनको अठारह सौ अंठावन में सजा दी गई या वो शहीद हो गए उस दौरान, उनके सम्मान में ही मुख्य रूप से यह किया जाता है। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश में कितने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पीपीपी मोड पर चलेंगे? पंद्रह सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र शुरुआत की गई है अभी। अभी हो, हो सकता है मेरे बताने तक में ही संख्या बढ़ जाए या आगे कुछ दिनों में बढ़ जाए। मुख्य बात यह है कि देखिए, जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हैं यहां पर और बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं मिल सकें लोगों को, इसके लिए पीपीपी मोड, पीपीपी मोड काफी चर्चा में है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, सार्वजनिक निजी भागीदारी, यानी सरकार के साथ निजी कंपनियां भी जुड़कर और बेहतर इसे कर सकें, इसका प्रयास किया जा रहा है। कुछ जो नाम है पंद्रह वो यहां पर है, आप चाहे तो देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश का वह जिला जहां हाल ही में राज्य सरकार ने बासमती चावल का सीधा निर्यात खाड़ी देशों को करने का फैसला किया है। बिजनौर का जो चावल है बासमती, उसका सीधा निर्यात कहां होगा? खाड़ी देशों में। इसके अलावा अभी हाल ही में कुछ समय पहले पीलीभीत के चावल का भी निर्यात शुरू हो गया है, बासमती चावल का। अब आगे देखें, हाल ही में उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल की बैठक में मंत्रिमंडल ने उत्तर प्रदेश दुग्ध नीति 2018 को समाप्त कर उत्तर प्रदेश डेयरी विकास एवं दुग्ध संवर्धन नीति 2022 को मंजूरी दी। यह नीति कितने वर्षों तक प्रभावी रहेगी? पांच वर्षों तक प्रभावी रहेगी। यह नीति क्यों लाई गई है? देखिए, क्योंकि रोजगार ज्यादा से ज्यादा हो सके। एक दशमलव दो पांच लाख नए रोजगार क्रिएट होंगे, इसके अनुमान लगाया जा रहा है, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं। आप देखिए यहाँ पे क्या था पहले कि प्रदेश दुग्ध नीति 2018 थी, उसे समाप्त किया गया। उसके बाद उत्तर प्रदेश डेयरी विकास एवं दुग्ध उत्पादन संवर्धन नीति लाई गई। कौन सी नीति लाई गई, कौन सी हटाई गई, आपको पता होना चाहिए। अब आगे देखिए, एक अक्टूबर 2022 को जारी स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 की रैंकिंग में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक स्वच्छ शहर कौन सा है? देखिए, 10 लाख से अधिक आबादी की बात हो रही है, सबसे स्वच्छ है गाजियाबाद।
अब उसके बाद बात करें तो राज्य में यह गाजियाबाद सबसे बेहतर है, लेकिन देश में इसका स्थान कौन सा है? बारहवां है भारत में, यानी कि देश में। अब उसके अलावा बात करें देखिए तो थ्री स्टार रेटिंग इसे मिली है और ODF plus. Three star rating का मतलब साफ सफाई के मामले में शहर कितना स्वच्छ है उसके मामले में थ्री स्टार रेटिंग मिली है, फाइव स्टार भी होती है, सेवन स्टार भी होती है। उसके अलावा ओडीएफ प्लस से क्या मतलब होता है? ओडीएफ प्लस के मतलब होता है कि जो कोई शहर है जो कितना, जैसे कि ओडीएफ अगर है, ओपन डेफिकेशन फ्री ओडीएफ बोलते हैं, तो ओडीएफ में अगर ये सर्टिफिकेट मिलता है तो इसका मतलब होता है कि खुले में शौच मुक्त, वो जगह खुले में शौच मुक्त है। लेकिन ओडीएफ प्लस अगर मिलता है तो इसका मतलब क्या हो गया कि शौचालय भी होंगे, सार्वजनिक शौचालय होंगे, सामुदायिक शौचालय भी होंगे, तब ओडीएफ प्लस मिलेगा उस जगह को। अगर ओडीएफ प्लस प्लस है, ओडीएफ प्लस प्लस है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो मल अपशिष्ट है, जो मल अपशिष्ट है उसका प्रबंधन, उसका ट्रीटमेंट और इसके अलावा प्रबंधन ट्रीटमेंट के साथ उसका एक जगह से दूसरी जगह जब पहुंचाएंगे तभी तो उसका ट्रीटमेंट होगा। आगे देखिए, ओवरऑल रैंकिंग में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा था? दसवां था। एक से दस लाख की आबादी वाले शहर में नोएडा जो था पांचवें नंबर पे था। उसके अलावा देखिए एक लाख से कम आबादी वाले शहर बिजनौर सर्वश्रेष्ठ गंगा शहर था। उसके अलावा एक लाख से अधिक आबादी वाला गंगा शहर वाराणसी दूसरे स्थान पर था। ठीक है, याद रखिएगा कैटेगरी। इसका नोडल मंत्रालय कौन था? स्वच्छता के मामलों में ये पूरा कार्य करने वाला आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय। सबसे स्वच्छ शहर एक लाख से अधिक आबादी में कौन सा है? देखिए इंदौर है, फिर सूरत, फिर नवी मुंबई। एक लाख से कम आबादी में देखिए महाराष्ट्र का पंचगनी है, फिर कराड़ है। कराड़ जो है तीसरा है, दरअसल थर्ड है। दूसरा जो है वो छत्तीसगढ़ का पाटन है, ये सेकंड है। तो याद रखिए महाराष्ट्र के दो हैं इसलिए एक साथ उसका नाम आ गया है। ठीक है, अब बेस्ट गंगा टाउन देखिए, उत्तराखंड के हरिद्वार को एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में सर्वश्रेष्ठ गंगा टाउन का पुरस्कार मिला है। बेस्ट गंगा टाउन का एक लाख से अधिक आबादी वाले में, एक लाख से अधिक आबादी वाला जो गंगा शहर है वाराणसी, वह दूसरे नंबर पे है, क्योंकि पहले नंबर पे आपको कौन सा दिख गया है? उत्तराखंड का हरिद्वार। उसके बाद देखिए fast mover city award Shivamogga Karnataka, और सबसे स्वच्छ राज्य, यहां पर भी देखिए दो श्रेणी है। एक श्रेणी है सौ से अधिक शहरी स्थानीय निकाय वाले राज्य, उसमें मध्य प्रदेश सबसे स्वच्छ है, और मध्य प्रदेश के बाद छत्तीसगढ़, फिर उसके बाद तीसरे स्थान पर महाराष्ट्र। लेकिन सौ से कम शहरी स्थानीय निकाय वाले जो राज्य हैं उसमें त्रिपुरा सबसे स्वच्छ है, फिर झारखंड है, फिर उत्तराखंड दूसरा और तीसरा। उसके बाद भारत का जो पहला सेवन स्टार कचरा मुक्त शहर बना है वह कचरा मुक्त शहर है इंदौर।
सात स्टार, जैसे मैंने बताया था ना कि अभी गाजियाबाद को आपने देखा थ्री स्टार मिला, उसी तरह से इंदौर को सेवन स्टार, सेवन सबसे बेहतर स्थिति है, स्टार जितना ज्यादा स्थिति उतनी बेहतर, यानी कि वहां पे उतना कचरा मुक्त क्षेत्र है। और स्टार कम हो रहे हैं मतलब कचरा वहां पे है, और स्टार ज्यादा हो रहे हैं कचरा वहां पे कम से कम है। कुछ फाइव स्टार भी मिले हैं, वो भी नाम देख सकते हैं। अब आगे देखिए, अक्टूबर 2022 को मीडिया समूह द्वारा आयोजित Indian of the year award समारोह में उत्तर प्रदेश की किस हस्ती को Indian of the year award से सम्मानित किया गया? मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को सम्मानित किया गया। कौन सा मीडिया हाउस था? सीएनएन न्यूज 18 मीडिया हाउस के द्वारा अवार्ड दिया गया और योगी आदित्यनाथ जी ने अपने राज्य की जनता को यह अवार्ड समर्पित किया, उनके द्वारा ऐसे बात कही गई। एक दिन के लिए उच्चायुक्त प्रतियोगिता के भारत संस्करण में भारत में एक दिन के लिए ब्रिटिश उच्चायोग में उच्चायुक्त बनी जागृति यादव किस जिले से संबंधित हैं? जागृति यादव क्या बनी है? ब्रिटिश उच्चायोग में उच्चायुक्त बनी है। नाम क्या है? जागृति यादव। कहां से है? उत्तर प्रदेश के लखनऊ से हैं। एक प्रतियोगिता हुई थी, उच्चायुक्त प्रतियोगिता हुई थी, कब हुई थी? अंतरराष्ट्रीय बालिका दिवस पर, यानी कि 11 अक्टूबर को हुई थी यह प्रतियोगिता 2022 में, और उसी के साथ ही यह तय हुआ कि एक दिन की उच्चायुक्त बनेंगी जागृति यादव लखनऊ की। अब देखिए, वह राज्य जिसकी विधानसभा ने महिलाओं के खिलाफ हो रहे अपराध को रोकने के लिए सीआरपीसी विधेयक 2022 को पास किया। महिलाओं के खिलाफ जो अपराध हो रहे हैं, जैसे कि रेप का हो गया, इसके अलावा गैंग रेप का हो गया, और भी जो बड़े कुछ अपराध हैं, इन अपराधों के लिए क्या हुआ है कि अग्रिम जमानत दुष्कर्मी को नहीं मिलेगी। ठीक है, तो यह किसके माध्यम से हुआ है? दंड प्रक्रिया संहिता संशोधन विधेयक 2022 को, जब हम यह जो विधेयक है, जब यह अधिनियम बन गया उसके माध्यम से। हाल ही में जारी राष्ट्रीय जल गुणवत्ता परीक्षण रिपोर्ट, ये देखिए कहां पे, राज्य उत्तर प्रदेश की राज्य जो सरकार है उसके द्वारा क्या किया गया है, विधानसभा से पास किया गया है, याद रखिएगा। ठीक है, अब आगे देखिए, हाल ही में जारी राष्ट्रीय जल गुणवत्ता परीक्षण रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश की सबसे दूषित नदी कौन सी है? तो हिंडन नदी है। उत्तर प्रदेश की सबसे दूषित नदी किसके द्वारा? राष्ट्रीय जल गुणवत्ता परीक्षण रिपोर्ट के द्वारा यह बात कही गई है कि उत्तर प्रदेश की सबसे दूषित नदी हिंडन नदी है। हिंडन नदी के बारे में दो बातें कि एक तो उसका नाम हर नदी या हर नंदी भी है। उद्गम कहाँ पे है समझ लीजिए, सहारनपुर जिले में जो हिमालय क्षेत्र का ऊपरी शिवालिक पहाड़ियां हैं वहां से आता है, और वहां पे एक जगह है, जगह का नाम क्या है? पुर का टंका गांव। ठीक है, यमुना की सहायक नदी है, ये बात भी जाने रखिएगा, पूछा जा सकता है। हाल ही में उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने राज्य योजना आयोग का पुनर्गठन कर नवीन नाम दिया है राज्य परिवर्तन आयोग। जैसे जैसे आपको याद है 2015 में जो योजना आयोग था उसका नाम नीति आयोग कर दिया था केंद्र सरकार ने। यहां पर राज्य के स्तर पर उत्तर प्रदेश की सरकार ने क्या किया है, राज्य योजना आयोग का नाम राज्य परिवर्तन आयोग कर दिया है। उत्तर प्रदेश जो योजना आयोग है, राज्य योजना आयोग, उसकी स्थापना कब हुई थी याद रखिएगा, 24 अगस्त 1972 को। अगला देखिए, उत्तर प्रदेश का वह जिला जहां हाल ही में राज्य की पहली एस्ट्रोनॉमी लैब।
का शुभारंभ किया गया। कहाँ किया गया? झांसी में। झांसी में एस्ट्रोनॉमी लैब बनाई जा रही है स्कूल के विद्यार्थियों के लिए, जिसका लक्ष्य यही है कि स्कूल के विद्यार्थी खगोलीय प्रयोगशाला का उपयोग करके आसमान को अच्छे से देख सकें, उसके चाँद तारों को देख सकें, खगोलीय अध्ययन में उनकी रुचि बढ़ सके और वो ज्ञान प्राप्त कर सके। अब आगे देखिए, वह राज्य जिसने हाल ही में सरकारी बसों में यात्रा के लिए दिव्यांगों हेतु स्मार्ट कार्ड प्रदान करने का निर्णय लिया है, उत्तर प्रदेश ने स्मार्ट कार्ड प्रदान करने का निर्णय लिया है। किसको? जो सरकारी बसें हैं उसमें दिव्यांगों के लिए। अब इसमें भी दो स्थिति है, अगर 40% या इससे अधिक की दिव्यांगता है तो उस व्यक्ति को डायरेक्ट कार्ड मिल जाएगा, लेकिन अगर 80% या इससे अधिक की दिव्यांगता है तो उस व्यक्ति के साथ एक और व्यक्ति जो होगा, जो उसके साथ में उसको संभालने के लिए होगा, उस व्यक्ति को भी कार्ड मिलेगा, वह भी मुफ्त में यात्रा कर सकेगा, निःशुल्क यात्रा कर सकेगा। अगला है वह फसल जिस पर हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने कीटनाशकों के प्रयोग को प्रतिबंधित कर दिया। बासमती चावल के मामले में कीटनाशकों का जो प्रयोग है वह प्रतिबंधित हो गया और उत्तर प्रदेश सरकार ने ऐसा किया है। उत्तर प्रदेश के पहला तैरता सोलर संयंत्र है। उत्तर प्रदेश में पहला तो तैरता सॉरी तैरता सोलर संयंत्र कहाँ पे है? औरैया दिबियापुर, ठीक है, औरैया जिला है, ठीक है, और यहाँ पर एक जगह है दिबियापुर। अब याद रखिएगा इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई है? एनटीपीसी के द्वारा। एनटीपीसी क्या है? नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन। स्थापना कब हुई थी? 1975 को, और मई 2010 में ये क्या बन गया था? महारत्न का दर्जा इसको बन गया था, मतलब तीन साल तक 5000 करोड़ का टर्नओवर इसका प्रॉफिट हो रहा था। अब देखिए 20 मेगावाट यहां पर इसकी अभी क्षमता है शुरुआती, बाद में बढ़ाई भी जा सकती है। यह तैरता सोलर संयंत्र है, आपको पता होना चाहिए, और उत्तर प्रदेश का पहला तैरता सोलर संयंत्र है, इसलिए आपको पता होना चाहिए कहां पर है। औरैया में है, दिबियापुर में, 20 मेगावाट। स्थापना एनटीपीसी के द्वारा की गई थी। इसके अलावा एनटीपीसी ने और कई जगह पे किया है, जैसे तेलंगाना का रामगुंडम है, केरल का कायमकुलम है, गुजरात का कवास और आंध्र प्रदेश के सेमाद्री में सोलर संयंत्र ऐसे ही लगाए गए हैं तैरते तैरने वाले एनटीपीसी के द्वारा। एनटीपीसी मुख्य रूप से है क्या? देखिए, बिजली का निर्माण करने वाली कंपनी है, भारत की सबसे बड़ी सार्वजनिक कंपनी है। अब आगे देखिए, शिक्षा दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने विज्ञान भवन नई दिल्ली में उत्तर प्रदेश के शिक्षक खुर्शीद अहमद को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है। किस जिले से है वो? उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले से हैं। देखिए सम्मान क्या मिला है? शिक्षक खुर्शीद अहमद को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार मिला है। नाम याद, याद रखिएगा, शिक्षक खुर्शीद अहमद राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार देवरिया के हैं और दिल्ली में मिला है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दिया है, शिक्षक दिवस के अवसर पर दिया है। अब आप बताइए शिक्षक दिवस कब होता है, कमेंट बॉक्स में। अब आगे देखिए, यहाँ पर 46 शिक्षक हैं, 46 शिक्षकों को यह अवार्ड मिला, जिसमें से उत्तर प्रदेश के हैं खुर्शीद अहमद। इसमें एक रजत पदक रजत पदक है, और पचास हजार की राशि है, चेक है, प्रमाण पत्र जो जो दिया जाता है। हाल ही में भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय ने उत्तर प्रदेश स्थित फैजाबाद कैंट का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा है? अयोध्या कैंट। क्यों रखा है? देखिए, रक्षा मंत्रालय ने इस कैंट का नाम फैजाबाद कैंट से अयोध्या कैंट रखा है क्योंकि फैजाबाद जिले और मंडल का नाम तो बदला ही जा चुका है। वर्ष 2018 में जिले का नाम बदलकर क्या कर दिया गया था? अयोध्या। ठीक है, तो ये बात आपको पता होना चाहिए, फैजाबाद से अयोध्या हुआ था तो कैंट का नाम भी बदल गया। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश बाजरा उत्पादन में है, दूसरे स्थान पर है। बाजरा उत्पादन में पहले स्थान पर कौन है? जहां तक मेरी जानकारी है राजस्थान। आपको पता हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि पहले स्थान पर कौन सा है। अब यहां पे देखिए, जो संयुक्त राष्ट्र है उसने अंतरराष्ट्रीय बाजरा वर्ष के रूप में 2023 को घोषित किया है और उसके द्वारा कहा गया है कि मोटे अनाज को अब थोड़ी सी प्रोत्साहित करना चाहिए, क्योंकि मोटे अनाज जिस पोषण की प्राप्ति की आवश्यकता है, स्पेशली विकासशील देशों को जहां पोषण की कमी है लोगों में और उसके अलावा जो अन्य पिछड़े देश हैं वहां पर मोटे अनाज को काफी प्रोत्साहित करने का कहा गया है संयुक्त राष्ट्र के द्वारा। ठीक है, तो संयुक्त राष्ट्र की यह बात है, इसको समझिए। और मोटे अनाज के बारे में थोड़ा जान लीजिए, बाजरा के बारे में। बाजरा खरीफ की फसल है, ठीक है, खरीफ की फसल मतलब ये अक्टूबर के पहले के दो तीन महीनों में इस समय इसको उगाया जाता है। इसके अलावा किस स्थान पर गर्म और शुष्क जलवायु जो है यहां पर होगी तभी यहां पे इसका उत्पादन होगा। आगे देखिए, देश का पहला राज्य जिसने हाल ही में गंगा सहित सभी नदियों की निगरानी ऑनलाइन करने का निर्णय लिया है, उत्तर प्रदेश ने बात कही है कि गंगा सहित जितनी भी नदियां हैं राज्य में उसकी निगरानी वह ऑनलाइन करेगा। ऑनलाइन किस प्रकार से करेगा ये मुझे कंफर्म नहीं, लेकिन देखिए ऑनलाइन करेगा, हो सकता है वहां पे सैटेलाइट की इमेज लेकर के वो करें। जल स्तर और प्रदूषण की जांच की बात कही गई है। जो जल स्तर है, जो प्रदूषण है, वो सारी जानकारी इकट्ठी करेगा। देश का राज्य जिसने हाल ही में अवैध शराब, नशीली दवाओं के व्यापार की जांच के लिए एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का गठन किया है, उत्तर प्रदेश। देखिए किसका गठन किया है? एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का। किस लिए किया है? अवैध शराब और जो नशीली दवाएं हैं उनके व्यापार की जांच के लिए किया है, पता होना चाहिए। अब आगे देखिए, 2022 से इसकी अवधि के लिए एससीओ पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी के रूप में किस शहर को नामित किया है? वाराणसी को। पहली बार एससीओ ने पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी के रूप में वाराणसी को नामित किया है। तो यहाँ पे एक बात तो ये हमें पता ही होना चाहिए, उत्तर प्रदेश की बात है और अंतरराष्ट्रीय स्तर की बात है। एससीओ की किस बैठक में बात हुई? उज्बेकिस्तान के समरकंद में आयोजित हुई थी। जो राष्ट्राध्यक्ष थे उनकी बैठक पिछले साल हुई थी।
शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ के राष्ट्राध्यक्षों की ये कौन सी बैठक थी पिछले साल? जो बाईसवीं बैठक हुई थी। अब यहाँ पे थोड़ी सी और बात, 2001 में एससीओ का गठन हुआ। एससीओ गठन से पहले कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस और ताजिकिस्तान, इसे हम कहते थे शंघाई फाइव, ठीक है, पाँच देश थे, कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस और ताजिकिस्तान। उसके बाद 2001 में एक और देश मिल गया, उज्बेकिस्तान। कितने देश हो गए? छह। और 2001 में इसकी स्थापना हुई थी एससीओ की। चार्टर आया था दो वर्ष 2002 में, जिसमें हस्ताक्षर हुए थे देशों के, और 2003 में यह चार्टर लागू हो गया था। उसके बाद की बात आती है 2017। 17 में दो देश और जुड़े, कौन कौन से? भारत जुड़ा प्लस पाकिस्तान भी जुड़ा। कितने देश हो गए टोटल? अब आठ देश हो गए, ठीक है। अगला सदस्य एक और बनने वाला है जिसका नाम आपने सुना होगा, ईरान। बहुत से विद्यार्थियों ने पहले भी कहा था कि ईरान शामिल हो चुका है, यानी कि नौ देश हो गए हैं। अभी प्रक्रिया जारी है, कुछ औपचारिकताएँ होती हैं, वे औपचारिकताएँ पूरी हो जाएँ उसके बाद यह नौवें सदस्य के रूप में ऑफिशियली अनाउंस कर दिया जाएगा। अभी सहमति हो गई है कि हम नौवें सदस्य के रूप में इसे शामिल करेंगे, लेकिन जब औपचारिक प्रक्रिया पूरी हो जाएगी तब यह नौवां सदस्य बन जाएगा। आधिकारिक भाषा की बात करें, देखिए आधिकारिक भाषा की बात करें तो यहां पर दो भाषाएं हैं, रूसी है और एक और है चीनी है। चीनी भाषा का मतलब क्या हो गया? मंदारिन भाषा। अगला है उत्तर प्रदेश का वह जिला जहां के जिलाधिकारी को हाल ही में जल संचयन और संवर्धन संवर्धन के लिए सरकार द्वारा सम्मानित किया गया। बांदा की बात हो रही है। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश से प्रवाहित होने वाली वह नदी जिसके किनारे हाल ही में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट लगा बनाए जाने का निर्माण करने का सरकार ने निर्णय लिया है। यमुना नदी के किनारे सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट बनेगा जिससे कि इस नदी में अनावश्यक रूप से सीवेज ना जा सके, ट्रीट होने के बाद ही जाए। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश से संबंधित वह प्रसिद्ध साहित्यकार जिन्हें हाल ही में इकतीसवें व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया है, क्या नाम है? असगर वजाहत। इनकी जो कृति है जिस वजह से मिला है उसका नाम है महाबली। महाबली क्या है? यह नाटक है। इसके अन्य रचनाएं हैं तमाशे में डूबा हुआ देश, तख्ती, केक, चार दिशाएं। अब इस पुरस्कार के बारे में जान लीजिए। पुरस्कार का नाम क्या कहा गया है? व्यास सम्मान। व्यास सम्मान अभी ये जो था यह कौन सा था? इकतीसवां था, जो असगर वजाहत को मिला वह इकतीसवां है। साहित्यकार हैं, साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला सम्मान है व्यास सम्मान। व्यास सम्मान किसके द्वारा दिया जाता है? के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। शुरुआत कब से हुई है? तो वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से इसकी शुरुआत हुई है। ठीक है, इतनी बातें तो पता होनी चाहिए। उत्तर प्रदेश स्थित वह विश्वविद्यालय जिसके शोधकर्ताओं ने हाल ही में त्रिपुरा में नील हरित शैवाल की नई प्रजाति की पहचान की, क्या है? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। इन्होंने क्या पहचान की है? नील हरित शैवाल की।
और कहां पहचान की है? त्रिपुरा में। तो त्रिपुरा में एक शैवाल मिला, नील हरित शैवाल, जिसकी पहचान की है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के शोधार्थियों ने। अब इस नील हरित शैवाल के बारे में जान लीजिए, इसे साइनोबैक्टीरिया कहा जाता है। यह साइनोबैक्टीरिया कहा जाता है कि जो पृथ्वी का ऑक्सीजनीकरण हुआ है उसमें इसका एक बहुत ही अहम योगदान है, ऐसा कहा जाता है। अब यह ऑक्सीजनीकरण का मतलब क्या है? हम ऑक्सीजन के माध्यम से ही, हम ऑक्सीजन ही तो ले रहे हैं। यह ऑक्सीजन इतनी मात्रा में जो उपलब्ध है वर्तमान में पृथ्वी में, हमेशा से नहीं थी, शुरुआत में इतनी नहीं थी, इस तरह से नहीं थी, या शायद ना भी रही हो। एक क्रम में यह ऑक्सीजन जो धरती में इतनी सारी उपलब्ध हुई, उस उपलब्ध होने के क्रम में शुरुआत का क्रेडिट और इतनी मात्रा में उपलब्ध होने के पीछे का क्रेडिट इस साइनोबैक्टीरिया को भी दिया जाता है। तो यह बात आपके लिए अनिवार्य रूप से जरूरी हो जाती है जानना कि नील हरित शैवाल, जिसे हम कहते हैं साइनोबैक्टीरिया, पृथ्वी के ऑक्सीजनीकरण के लिए महत्वपूर्ण मानी जाती है। आगे देखिए, कुकरैल देश की पहली नाइट सफारी कहां शुरू की जाएगी? लखनऊ में। वन क्षेत्र कितना है? 350 एकड़ में। नाइट सफारी कहां पे शुरू की जा रही है? लखनऊ में जो कुकरैल क्षेत्र है। अब नाइट सफारी में क्या होगा कि जो वहां के जानवर हैं उस क्षेत्र के, जैसे कि जो भी जानवर हैं उन सब के लिए अलग-अलग नाइट सफारी इसी 350 एकड़ क्षेत्र में अलग-अलग शुरू होगी। डे सफारी बहुत सारी है देश में, लेकिन ये अपने आप में नाइट सफारी है। अब आगे देखिए, अगला सवाल हम देखते हैं, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां हाल ही में राज्य का दूसरा पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय, जिसे हम क्या कहते हैं, वेटनरी यूनिवर्सिटी, कहां पर? उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां हाल ही में राज्य का दूसरा, पहला नहीं है, दूसरा विज्ञान विश्वविद्यालय पशु चिकित्सा विज्ञान, यानी कि हम इसी को क्या बोलते हैं, वेटनरी यूनिवर्सिटी, कहां पर खोलने का निर्णय लिया गया है? गोरखपुर में। इसके पहले एक खुल चुका है, कहां पर खुला है? मथुरा जो है वह पहला है। पहली वेटनरी यूनिवर्सिटी कहां पर है? मथुरा में है। और दूसरी कहां पर है? यानी कि अभी बनेगी गोरखपुर में। अगला देखिए, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां से हाल ही में उत्तर प्रदेश के जल शक्ति मंत्रालय ने प्लास्टिक मुक्ति स्वच्छता अभियान की शुरुआत की है, वाराणसी। किसकी बात हो रही है? प्लास्टिक मुक्ति स्वच्छता अभियान की। किसके द्वारा? उत्तर प्रदेश के जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा। कहां पर? वाराणसी में शुरू किया गया। ठीक है, आप समझ गए लक्ष्य क्या रहा होगा, प्लास्टिक से मुक्ति के लिए ही यह अभियान शुरू किया गया था। उत्तर प्रदेश का वह मंडल जहां हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने नंदी अभयारण्य बनाने का निर्णय लिया है, मुरादाबाद मंडल है, उसके द्वारा क्या प्रयास किया जाएगा, क्या निर्णय लिया गया है कि नंदी अभयारण्य बनाया जाएगा। कहां कहां पे देखिए, संभल, अमरोहा और बिजनौर में। जो मुरादाबाद मंडल है इसके तीन जिले हैं, इन तीनों में ही बनाया जाएगा नंदी अभयारण्य। नंदी का मतलब क्या है? नंदी का मतलब एक तरह से हम कह सकते हैं बैल।
ठीक है, तो इनके लिए, इनकी सुरक्षा के लिए, आवारा पशुओं की तरह यह कहीं पे भी ना दिख जाएं, उनकी सुरक्षा हो सके, एक सुरक्षित स्थान पर रह सकें, आवारा की तरह वो इधर से उधर ना रहें, इसके लिए यह अभ्यारण्य बनाया जा रहा है। अब आगे देखिए, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस सेवानिवृत्त नौकरशाह को मुख्यमंत्री आदित्यनाथ का सलाहकार नियुक्त किया गया? देखिए योगी आदित्यनाथ का सलाहकार अवनीश अवस्थी को। अगला है वह ऐप जिसे हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने आंगनवाड़ी केंद्रों पर बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई के लिए लॉन्च किया है, बाल पिटारा ऐप। देखिए लक्ष्य क्या है बाल पिटारा ऐप का? जो आंगनवाड़ी केंद्र हैं वहां पर बच्चों की आंगनवाड़ी केंद्रों में ऑनलाइन पढ़ाई हो सके, उसके लिए है बाल पिटारा ऐप। तो याद रखिएगा यहाँ पे आंगनवाड़ी की बात हो रही है, स्कूल की बात नहीं हो रही है। वर्ल्ड एथलेटिक्स अंडर 20 में कांस्य पदक जीतने वाली 17 वर्षीय रूपल चौधरी कहाँ की है? उत्तर प्रदेश की हैं। किस जिले से संबंधित हैं? मेरठ से। क्या खिताब जीता है उन्होंने? कांस्य पदक जीता है। कांस्य पदक किसमें जीता है? वर्ल्ड एथलेटिक्स अंडर 20 में जीता है। अब ये वर्ल्ड एथलेटिक्स अंडर 20 कहां पे आयोजित हुआ था? कोलंबिया में आयोजित हुआ था पिछले साल। अब यहां पर उन्होंने दो मेडल जीते हैं, तो दो मेडल जीतने वाली पहली भारतीय हैं जिन्होंने वर्ल्ड एथलेटिक्स अंडर 20 में दो मेडल जीते हैं, ऐसी करने वाली पहली भारतीय हैं। अब आगे देखिए, उत्तर प्रदेश का वह जिला जहां हाल ही में जमीन की खुदाई के दौरान एक हजार साल पुरानी सूर्य भगवान की प्रतिमा प्राप्त हुई है, हमीरपुर में प्रतिमा प्राप्त हुई है। कितनी पुरानी है? एक हजार साल पुरानी प्रतिमा कहा जा रहा है। किससे जुड़ी हुई है? भगवान सूर्य को समर्पित यह प्रतिमा है। अब आगे देखिए, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की लंबाई है दो सौ छियानवे किलोमीटर बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे है, इसकी लंबाई है। और यह जो बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे है दिल्ली को चित्रकूट से जोड़ने का कार्य करता है। किस प्रकार से? चित्रकूट के जिले में भरतकूप के पास गोंडा गांव में एन एच थर्टी फाइव से शुरू होता है, ठीक है। और उसके बाद ये कहां जाता है? इटावा के कुदरैल गांव में जाता है। और इटावा के कुदरैल गांव में आगे यह किससे जुड़ जाता है? आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे से जुड़ जाता है। तो ये आपको पता चल गया, चित्रकूट से शुरू होता है और उसके बाद इटावा तक यह जाता है और इटावा में यह आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे से जुड़ जाता है। और ये आप देखिए यहाँ पे तो नाम क्या है? बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे। और यह कितना लंबा है? दो सौ छियानवे किलोमीटर, ठीक है। किन सात जिलों से होकर गुजरेगा? चित्रकूट, बांदा, महोबा, हमीरपुर, जालौन, औरैया और इटावा। अब आगे देखिए, उत्तर प्रदेश की वह स्थानीय पार्टी जिसको हाल ही में केंद्रीय चुनाव आयोग ने राज्य स्तरीय पार्टी के रूप में मान्यता प्रदान की। उत्तर प्रदेश में थी यह पार्टी जिसे राज्य स्तरीय पार्टी की मान्यता दी गई है। पार्टी का नाम क्या है? अपना दल सोनेलाल। इस पार्टी की अध्यक्ष जो हैं वर्तमान में अनुप्रिया पटेल हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, याद रखिएगा।
कंफ्यूज नहीं होना है, ये राष्ट्रीय अध्यक्ष अनुप्रिया पटेल, लेकिन जो पार्टी को दर्जा मिला है चुनाव आयोग के द्वारा, वह कौन सा दर्जा मिला है? राज्य स्तरीय पार्टी का दर्जा मिला है अपना दल सोनेलाल। आगे देखिए, वह व्यक्ति जिसे उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का सर्वोच्च पुरस्कार भारत भारती प्रदान किया गया, किसे प्रदान किया गया? डॉक्टर रामानाथ त्रिपाठी को। ठीक है, अब डॉक्टर रामानाथ त्रिपाठी को उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का सर्वोच्च पुरस्कार मिला। नाम क्या है? भारत भारती, डॉक्टर रामानाथ त्रिपाठी को। कुछ और पुरस्कार हैं हिंदी संस्थान के द्वारा, जैसे लोहिया साहित्य सम्मान बुद्धिनाथ मिश्र को मिला, हिंदी गौरव सम्मान डॉक्टर गिरिराज को मिला, उसके अलावा पंडित दीनदयाल उपाध्याय सम्मान डॉक्टर रामशरण गौड़ को मिला, उसके अलावा अवंतीबाई साहित्य सम्मान लखनऊ के ओम प्रकाश मिश्र को मिला। ये भी सारे प्रमुख सम्मान हैं जिसमें से भारत भारती सर्वोच्च पुरस्कार है हिंदी संस्थान का। अब आगे देखिए, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां हाल ही में स्वनिधि महोत्सव का आयोजन किया गया, कानपुर में किया गया स्वनिधि महोत्सव का आयोजन। ये स्वनिधि महोत्सव के है क्या? देखिए, महोत्सव का जो उद्देश्य है वो यही है कि जो छोटे व्यापारी हैं, उद्यमी हैं, आजादी के 75 सालों में वे जश्न मना सकें इस मामले में कि उनके लिए भी कुछ बेहतर हो रहा है, उनके लिए भी कुछ बेहतर सुविधाएं हैं जिसका वे लाभ ले सकते हैं। जैसे कि जो रेहड़ी पटरी वाले हैं उन्हें क्रेडिट अनुशासन, डिजिटल व्यवहार प्रदर्शन करने के लिए जानकारी दी जा रही है। उसके अलावा जो पीएम स्वनिधि योजना है उसका लाभ लेने के लिए भी इन्हें प्रेरित किया जा रहा है। पीएम स्वनिधि योजना क्या है? इस योजना के तहत यही जो रेहड़ी पटरी वाले हैं इन्हें आकर्षक तरीके से ऋण उपलब्ध हो सकेगा। अब आगे की बात आती है, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 में उत्तर प्रदेश का स्थान है। कौन सा स्थान है? सातवां स्थान है। अब इसमें पहला स्थान कौन सा है, कितनी कैटेगरी है, कुछ और बातें हैं जो जान लीजिए। सत्रह प्रमुख राज्य थे, एक कैटेगरी ये हो गई, दस पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्य थे, और उसके बाद नौ केंद्र शासित प्रदेश और शहरी राज्य थे। तो हम जो बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश का स्थान सातवां है, जो बड़े राज्य हैं, सत्रह प्रमुख राज्य हैं, उसमें उत्तर प्रदेश का स्थान सातवां है। अब यहां पर नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है जिनके द्वारा यह जानकारी दी गई? उपाध्यक्ष सुमन बेरी के द्वारा, सुमन के बेरी इनका नाम है। अब इसमें शीर्ष राज्य कौन सा है? कर्नाटक शीर्ष है, ठीक है, और दूसरे नंबर पे है तेलंगाना और तीसरे नंबर पे है हरियाणा। जो छत्तीसगढ़ है वह अंतिम है, यानी कि सत्रहवां स्थान किसका हो गया फिर? छत्तीसगढ़ का। एक सत्रह राज्य है ना, तो अंतिम स्थान किसका है? छत्तीसगढ़ का है, और पहला है कर्नाटक का। अब यहाँ पे देखिए जो मणिपुर है वह शीर्ष पे है और नागालैंड है अंतिम है। ये मणिपुर कहां से आया? हमने जो दस पूर्वोत्तर राज्यों की बात की थी और पहाड़ी राज्यों की बात की थी, उसमें शीर्ष पर है मणिपुर और नागालैंड है अंतिम। उसके बाद देखिए हमने केंद्र शासित प्रदेश जो है उनकी बात की थी, केंद्र शासित प्रदेश और राज्य, उनकी हमने बात की। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यह जो जानकारी है इससे पता चलता है कि शीर्ष चंडीगढ़ और लद्दाख अंतिम। ये बात, ये जो जानकारी है, यह इंडेक्स देखिए कब का है, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 का है। तो यह बात आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पे इसके पहले भी दो आ चुके हैं इंडेक्स, दो बार जारी हो चुके हैं। अक्टूबर 2019 में आया था और जनवरी 2021 में आया था। तो देखिए जनवरी 2021 में जो आया वो उसके पहले का ही जानकारी उसमें बताता होगा, और यह जो 2021 का आया है ये उस समय की जानकारी बताता होगा। अब आगे देखिए, उत्तर प्रदेश का वह जिला जहाँ से मेरा प्लास्टिक मेरी जिम्मेदारी कार्यक्रम की शुरुआत की गई है, कहाँ की गई है? सोनभद्र में। कार्यक्रम का नाम क्या है? मेरा प्लास्टिक मेरी जिम्मेदारी। ये भी देखिए जागरूकता वाली बात है कि हम किस प्रकार से प्लास्टिक पर रोक लगा सके, उसी के लिए जागरूकता फैलाने वाला कार्यक्रम है जो सोनभद्र से शुरू हुआ था, मेरा प्लास्टिक मेरी जिम्मेदारी, सिंगल यूज प्लास्टिक के इस्तेमाल पर रोक लगाने के लिए, इसके अलावा इको फ्रेंडली वस्तुओं के उपयोग पर जोर देने के लिए यह कार्यक्रम चलाया गया था। इसके अलावा अगला देखिए, उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग द्वारा जारी स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग के तीसरे संस्करण में उत्तर प्रदेश को किस श्रेणी में शामिल किया गया है? एक बार फिर से सवाल को समझ लीजिए। उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग ने जारी किया क्या? स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग, ठीक है, और उसका यह कौन सा संस्करण था? तीसरा, स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग का तीसरा संस्करण, जिसमें उत्तर प्रदेश को किस श्रेणी में हम देखते हैं कि शामिल किया गया, तो लीडर श्रेणी में शामिल किया गया। अब इसके बारे में हम जान लेते हैं कितनी श्रेणियाँ हैं। पाँच श्रेणियाँ हैं। सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन जो करने वाले हैं, फिर टॉप परफॉर्मर्स हैं, लीडर्स हैं, आकांक्षी लीडर्स हैं, उभरते स्टार्टअप इकोसिस्टम है। अब यहाँ पे जो सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले हैं वो कौन से हैं? गुजरात और कर्नाटक। ये देखिए सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले पहली श्रेणी। टॉप परफॉर्मेंस की बात करें तो देखिए टॉप परफॉर्मेंस में है केरल, महाराष्ट्र, ओडिशा और तेलंगाना। लीडर श्रेणी में बात करें तो उत्तर प्रदेश के साथ साथ उत्तराखंड, पंजाब, असम तथा तमिलनाडु। आकांक्षी लीडर श्रेणी में बात करें तो छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली। उभरते हुए स्टार्टअप की बात करें ऐसे इकोसिस्टम की तो उसमें है आंध्र प्रदेश और बिहार। ठीक है, ये पाँचों श्रेणियाँ कवर हो गई। अब आगे देखते हैं, उत्तर प्रदेश की पहली ट्रांसजेंडर सेल पुलिस सहायता केंद्र खोली गई कहां पे? लखनऊ में। लखनऊ में एक पहला ट्रांसजेंडर पुलिस का सेल खोला गया, यहां 24 घंटे ट्रांसजेंडर की शिकायतों को सुना जाएगा। आगे देखिए, राज्य कर्मचारियों को कैशलेस चिकित्सा सुविधा देने का देने वाला पहला राज्य कौन बना? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ने जो उत्तर प्रदेश के राज्य के कर्मचारी हैं उनको यह सुविधा देने की बात कही कि वो कैशलेस चिकित्सा सुविधा प्राप्त कर सकेंगे। इसके लिए किस योजना का सहारा लिया गया? आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का सहारा लिया गया। और उसके साथ में आप देखिए तो प्रत्येक जो पात्र लाभार्थी है उनके पास क्या होना चाहिए? स्टेट हेल्थ कार्ड भी होना चाहिए, तभी इसका ये लाभ ले पाएंगे। इसको बनवाने की क्या प्रक्रिया है वह सरकार तय करेगी। उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां प्रदेश को प्लास्टिक कचरा विशेषकर पॉलीथीन से मुक्त रखने के उद्देश्य से राज्य के पहले मोबाइल थैला बैंक की शुरुआत की गई। कहां पे की गई है? नोएडा में। किसकी बात हो रही देखिए, तो राज्य का पहला मोबाइल थैला बैंक, और ये किस लिए चलाया जा रहा है? प्रदेश को प्लास्टिक कचरा विशेषकर पॉलीथीन से मुक्त रखने के लिए। तो देखिए नोएडा में बहुत सारी जगहों को चुना गया है जहां पर ऐसी गाड़ियां चलेंगी जो प्लास्टिक के थैले को लेकर चलेंगी और आम लोगों में वह प्लास्टिक का थैला वितरित करेंगे, जिससे लोग पॉलीथीन का इस्तेमाल ना करें बल्कि थैले का इस्तेमाल करें, जिससे कि हम इस प्रकार के प्लास्टिक से बच सकें। अब आगे देखिए, उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां प्रदेश के पहले rain water harvesting theme park का निर्माण किया गया है। कहां किया गया है? कानपुर में। किसकी बात हो रही है? पहले rain water harvesting theme park का। इस पार्क में कोई जाएगा तो उसे रोबोट के माध्यम से जानकारी मिलेगी किस प्रकार से हम जल का संरक्षण कर सकते हैं, रेन वाटर हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। अब रेन वाटर हार्वेस्टिंग जो जल का पानी है उसके संरक्षण की बात यहाँ कही है कि उसको हम एक जगह एकत्रित कर सकें, उसके एकत्रित करने की क्या प्रक्रिया है यह इसमें बताया गया है। ठीक है, अब आगे देखिए, उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होने वाली वह नदी जिसके पुनरुद्धार के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने इजराइल से समझौता किया है, वरुणा नदी के लिए किससे समझौता किया है? इजराइल से समझौता किया है। किसने किया है? उत्तर प्रदेश सरकार ने किया है। इसका क्या करेगा? पुनरुद्धार करेगा। कौन करेगा? इजराइल करेगा, इसीलिए इससे समझौता हुआ है। आपको पता होना चाहिए वरुणा नदी अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण नदी है। क्यों नदी है? वरुणा नदी है और एक नदी है असी। वरुणा और असी के नाम से क्या नाम बना है? वाराणसी। वरुणा नदी और असी नदी के बीच में ही बना है हमारा वाराणसी शहर, तो आपको पता होना चाहिए। हालांकि वरुणा नदी जो है यह प्रयागराज के पास से निकलती है। अब यहीं पे आपको यह पता होना चाहिए अगला कि FSSAI Bharat सरकार की तरफ से खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन ने ईट राइट कार्यक्रम के तहत किस मंदिर को भोग प्रमाण पत्र प्रदान किया है? ईट राइट के बारे में हमने पिछले बार, बार हमने बात की थी, पिछले एपिसोड में FSSAI के बारे में हमने बात की थी कि ये किस प्रकार से ईट राइट सर्टिफिकेट देता है। अब यहाँ पे किस प्रकार का सर्टिफिकेट दिया है? भोग प्रमाण पत्र। किसको दिया है? देखिए वृंदावन के प्रेम मंदिर को दिया है और वृंदावन के ही इस्कॉन मंदिर को दिया है। ठीक है, तो ये भी आप इस बात को याद रखिएगा। पिछले एपिसोड की बात को आगे हम यहां तक बढ़ा के आ चुके हैं। उत्तर प्रदेश के किस स्टेशन को IGBC की ओर से ग्रीन रेटिंग दी गई है? आगरा कैंट स्टेशन है, इसे DRM office और रेलवे अस्पताल को यह दिया गया। अब देखिए यहां पे एक बात आती है, किस प्रकार की दी गई है rating? Green rating. Green rating का मतलब यह हो गया कि इस स्टेशन के अंदर जो यहाँ पे खाना बनता है वह बायोगैस प्लांट से बनता है। यहाँ जो पानी का इस्तेमाल होता है उसका ट्रीटमेंट करके दोबारा इस्तेमाल, पानी अगर कोई पानी है जिसका इस्तेमाल हुआ एक बार, उसके बाद उसका दोबारा उसको संग्रहित करके ट्रीटमेंट कर लिया जाता है और दोबारा इस्तेमाल किया जाता है। इसी वजह से यह ग्रीन रेटिंग इसको दी गई है। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के पीसीएस अधिकारियों को अपनी चल अचल संपत्ति का ऑनलाइन ब्यौरा देने के लिए किस पोर्टल का निर्माण किया है? यहाँ पे देखिए किसकी बात हो रही है, पीसीएस अधिकारियों को अपनी चल अचल संपत्ति का ब्यौरा देना होगा ऑनलाइन। कहां पे देना होगा? स्पैरो यूपी पोर्टल में। ये क्या है? पोर्टल। इस प्रकार ही जो आईएएस अधिकारी हैं वे भी अपने जितनी भी चल अचल संपत्ति है उसका ब्यौरा देते थे। उसी तर्ज पर उत्तर प्रदेश की सरकार ने यह स्पैरो यूपी में कहा कि पीसीएस अधिकारी भी अपनी चल अचल संपत्ति का ब्यौरा देंगे। अब चल और अचल संपत्ति क्या होती है? चल संपत्ति का सीधा मतलब यह होता है कि वे संपत्ति जो जमीन से जुड़ी हुई है, जैसे कि घर हो गया, कारखाना हो गया, ये सब कहीं आप लेके नहीं जा सकते, जमीन से जुड़ी हुई है तो इसको हम बोलते हैं अचल संपत्ति। सॉरी मैंने गलत बताया था शायद। अचल संपत्ति वही है जिसे आप कहीं लेके ना जा सकें, जो कहीं चल के ना जा सके, जमीन से जुड़ी हुई है। और चल संपत्ति वो हो गई जिसे आप लेके जा सकते हैं, जैसे सोना चांदी हो गया, उसके अलावा गाड़ी हो गया, ये सारी चीजें आप लेके जा सकते हैं अपने साथ, तो वो हो गई चल संपत्ति। ठीक है, अब आगे देखिए, वह स्थान जहां 20 जून 2022 को चंबल कटहल महोत्सव का आयोजन किया गया, कहां किया गया? पंचनद इटावा में किया गया। आगे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा राज्य के किस शहर में अंतरराष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट स्टेडियम बनाने की घोषणा की गई? वाराणसी में अंतरराष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट स्टेडियम बनाने की घोषणा की जा चुकी है। प्रयागराज स्थित इलाहाबाद हाईकोर्ट ने मातृत्व अवकाश के संदर्भ में कितने समय में दो मातृत्व अवकाश देने का फैसला लिया है? दो साल में। देखिए मामला क्या है, मैं आपको बताता हूं। हाई कोर्ट ने यह कहा कि एक मामला हुआ था जिस मामले में एक आ, महिला ने अवकाश, मातृत्व अवकाश लिया 180 दिनों का, और उसके दो साल होने के पहले ही एक बार फिर से अप्लाई कर दिया मातृत्व अवकाश के लिए, 180 दिनों के अवकाश के लिए, जिसको वहां पर जो उसके सीनियर अधिकारी थे उनके द्वारा मना कर दिया गया उत्तर प्रदेश सरकार में। तो उनके द्वारा यह बात कही गई कि हम दो साल के अंदर दोबारा से आपको नहीं दे सकते। फिर यह मामला आगे गया, कोर्ट में गया। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने साफ साफ कहा कि ऐसा नहीं है, आप दो साल के अंदर भी दे सकते हैं 180 दिनों का मातृत्व अवकाश दोबारा से। तो यही मामला है। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश का वह स्थान जहां हुई खुदाई में लगभग 1200 साल पुरानी भगवान विष्णु की मूर्ति प्राप्त हुई है, कहां प्राप्त हुई है? गोरखपुर में प्राप्त हुई है। किसकी? भगवान विष्णु की। कितनी पुरानी? लगभग 1200 साल पुरानी मूर्ति है। यह बात आपको पता होना चाहिए। अगला है उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां पुतुल उत्सव का आयोजन किया गया, कहां किया गया? वाराणसी में पुतुल उत्सव का, उत्सव का नाम याद रखिएगा पुतुल, कहां पे? वाराणसी में। किसके द्वारा कराया गया? संगीत नाटक अकादमी के द्वारा कराया गया। ये किस प्रकार का उत्सव है? कठपुतली का उत्सव है।
इस कठपुतली के माध्यम से जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी हैं उनकी कहानियों को दर्शाया गया था इस पुतुल उत्सव वाराणसी में। अगला है, साइबर अपराध की जांच के लिए उत्तर प्रदेश के सभी थानों में स्थापित की जाएगी, क्या की जाएगी? Cyber help desk. अगला है, ई पेंशन पोर्टल योजना शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश। पेंशन की जो प्रक्रिया है उसे इंटरनेट की व्यवस्था के माध्यम से आसानी से आगे बढ़ाया जा सके, इसके लिए यह पोर्टल शुरू किया गया है। नाम क्या है? E pension portal. Uttar Pradesh का वह शहर जहां हाल ही में सरकार ने स्मार्ट सिटी मिशन के तहत 100 स्वास्थ्य एटीएम यानी कि हेल्थ एटीएम लगाने की घोषणा की है लखनऊ में। 100 स्वास्थ्य एटीएम ये होंगे क्या? देखिए, 10 से लेके 15 फीट के बॉक्स के आकार में ये बने होंगे जगह जगह पर, और वहां पर 40 तरह की स्वास्थ्य की जांचें या तो फ्री में होंगी या तो बहुत कम फीस में होंगी। और यहां पर ऑनलाइन, ऑनलाइन ऑफलाइन नहीं, ऑनलाइन डॉक्टर परामर्श भी देंगे। और जो दवाइयां यहाँ पे दी जाएंगी या तो निःशुल्क होंगी जेनरिक दवाइयां, या तो बहुत ही कम कीमत में दवाइयां दी जाएंगी। तो लखनऊ में यह हम लगाएंगे क्या? 100 स्वास्थ्य एटीएम। किसके द्वारा? उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां पे सरकार यह कार्य करेगी। ठीक है, किसके अंतर्गत? स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत। तो यह जितनी भी खबर थी कुल मिला के इस एपिसोड के साथ हमने साल भर का जो उत्तर प्रदेश राज्य का करंट अफेयर था उसे हमने कवर कर लिया है। इस दो एपिसोड को आप देख लेंगे तो साल भर का जो भी महत्वपूर्ण करंट न्यूज था राज्य विशेष का, वो आपका कवर हो जाएगा। अब चूंकि रिवीजन सीरीज है तो हमारी गति थोड़ा ज्यादा थी, लेकिन हमने सब कुछ लगभग कवर कर लिया है और मुझे उम्मीद है कि आप अपने रिवीजन के माध्यम से अपनी तैयारी को अंतिम रूप दे सकेंगे। जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।